नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand कैबिनेट की बैठक में 25 प्रस्तावों को मिली मंजूरी। राज्य के 20 लाख गरीब परिवारों को राज्य सरकार जनवरी 2023 से दिसंबर तक हर महीने मुफ्त खाद्यान्न उपलब्ध कराएगी। राज्य सरकार ने भारत सरकार के राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना के लाभुकों की तरह राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के भी इतने लाभुकों को यह लाभ देने का निर्णय लिया है। इसके अलावा राज्य के 22 जिलों के 226 सुखाड़ प्रभावित प्रखंडों के प्रत्येक पीड़ित किसान परिवारों को पैंतीस सौ रुपये राहत राशि के रूप में मिलेंगे। इसके लिए दो सौ चौंसठ करोड़ चौदह लाख तैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये राज्य आकस्मिक निधि से निकाली जाएगी। तीस लाख किसानों को इसका लाभ मिलेगा। बता दें, गुरुवार को प्रोजेक्ट भवन में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में हुई राज्य मंत्री परिषद की बैठक में इस पर स्वीकृति प्रदान की गई। इस बैठक में कुल 25 प्रस्तावों की स्वीकृति मिली है। बैठक में Jharkhand विधानसभा के 27 फरवरी से 24 मार्च तक बजट सत्र के आयोजन की भी घटनोत्तर स्वीकृति प्रदान की गई। अभी तक राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के लाभुकों को हर महीने पाँच किलो खाद्यान्न एक रुपये प्रति किलो की दर से उपलब्ध कराया जाता रहा है। dumka में मिली इंसान की शक्ल वाली मकड़ी। दुनिया में एक से बढ़कर एक जीव पाए जाते हैं, कोई रंग बिरंग तो कोई बिल्कुल बेरंग, कोई काफ़ी बड़ा तो कोई इतना छोटा कि ठीक से दिखाई भी न दे। बता दें, इसी तरह की एक मकड़ी जमशेदपुर के दलमा जंगल में मिली है, जिसकी सिर इंसानी शक्ल जैसा है। इन मकड़ी की खोज जीव जंतुओं पर शोध कर रहे विशेषज्ञ राजा घोष ने की है। राजा घोष कहते हैं कि जैसे ही मेरी नज़र इस मकड़ी पर पड़ी तो मैं भौचक रह गया। मैंने जल्दी जल्दी इसकी तस्वीरें ली। यह मकड़ी जीव जंतुओं पर शोध करने वाले विशेषज्ञों के बीच कौतूहल का विषय बना हुआ है। विशेषज्ञों का कहना है कि इंसानी शक्ल वाली मकड़ी दुर्लभ है। इस मकड़ी को सबसे पहले चीन में देखा गया था। इसके बाद 2019 में असम के चाय बागान में इसे देखा गया। इसके बाद यह Jharkhand के दलमा में मिली है। राज्यपाल ने Jharkhand वित्त विधेयक 2022 राज्य सरकार को तीसरी बार लौटाया। राज्यपाल रमेश बैस ने Jharkhand विधानसभा से पारित Jharkhand वित्त विधेयक 2022 को राज्य सरकार को लौटा दिया है। राज्यपाल ने राज्य सरकार को विधेयक यह निर्देशित करते हुए लौटा दिया है कि इस विधेयक में उल्लेखित बिंदुओं और विवरणों की गंभीरतापूर्वक समीक्षा किया जाए कि यह भारत के संविधान की अनुसूची सात के अंतर्गत राज्य सूची में समाहित है अथवा नहीं। यह भी समीक्षा की जाए कि विधेयक में बीमा अथवा अन्य प्राविधानों से संबंधित कोई विवरण संघ सूची अथवा समवर्ती सूची में तो शामिल नहीं है। भारत के संविधान के अनुसूची सात के अंतर्गत संघ सूची एक के क्रम संख्या सैंतालीस में बीमा से संबंधित विषय का वर्णन किया गया है। राज्यपाल ने उपरोक्त बिंदुओं पर राज्य सरकार को विधि विभाग से मंतव्य प्राप्त कर इस विधेयक को अनुमोदित हेतु भेजने का निर्देश दिया है।
अंतर्राज्यीय स्तर पर चल रहे अवैध शराब के कारोबार पर Jharkhand पुलिस कसेगी नकेल। राज्य में अवैध शराब के धंधे को गठित अपराध की श्रेणी में शामिल कर पुलिस कार्रवाई करेगी। इसमें अवैध शराब के निर्माण, भंडारण से लेकर खरीद बिक्री तक शामिल है। अब पुलिस इस धंधे में गिरफ्तार आरोपी के माध्यम से पूरे नेटवर्क को खंगालेगी। इसमें शराब के धंधे में शामिल सभी आरोपी से लेकर उनके सहयोगी व पूरे गिरोह तक की कुंडली पुलिस खंगालेगी। बता दें, अवैध शराब के धंधे से बनाई गई संपत्ति की जब्ती के लिए भी पुलिस पहल करेगी। किशोरी समृद्धि योजना के लिए अब जन्म प्रमाण पत्र नहीं होगा अनिवार्य। राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना का लाभ लेने के लिए अब लाभुक बालिकाओं को जन्म प्रमाण पत्र देना अनिवार्य नहीं होगा। अधिक से अधिक बालिकाओं को इस योजना का लाभ मिल सके, इसके लिए यह निर्णय लिया गया है। गुरुवार को हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में इस प्रस्ताव पर भी मुहर लगी है। इसमें यह भी निर्णय लिया गया है कि विवाह योग्य निर्धारित न्यूनतम कानूनी आयु के पूर्व लाभुक का विवाह होने पर इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। साथ ही बालिका के माता पिता की मृत्यु की स्थिति में बालिका के पालक माता पिता या अभिभावक से संबंधित कागजात मान्य होंगे। इस स्थिति में माता पिता का मृत्यु प्रमाण पत्र की छाया प्रति आवेदन के साथ संलग्न करना आवश्यक होगा। पहले माता पिता की मृत्यु की स्थिति में बाल कल्याण समिति द्वारा जारी अनाथ बालिकाओं के लिए प्रमाण पत्र की छाया प्रति संलग्न करना अनिवार्य किया गया था। अब यह शर्त हटा ली गई है। किसानों की आय बढ़ाने के लिए बाजार प्रबंधन पर बल देगी Jharkhand सरकार। बैठक में मुख्यमंत्री ने अधिकारियों से कहा है कि यहां के किसानों की आय में वृद्धि करने के लिए सरकार सतत प्रयासरत है। Jharkhand के किसानों द्वारा उत्पादित वस्तुओं पर उचित मूल्य मिले सके, इसके लिए एक बेहतर बाजार प्रबंधन तैयार करने की आवश्यकता है। किसानों द्वारा उत्पादित सब्जियों की ऑनलाइन बिक्री के लिए डिजिटल मार्केटिंग की सुविधा भी उपलब्ध कराई जाए। मुख्यमंत्री ने कहा है कि पायलट प्रोजेक्ट के तहत जल्द पाँच पाँच जगहों का चयन करें तथा बेहतर कार्ययोजना बनाकर संबंधित विभागों को रिपोर्ट दे। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को निर्देश किया है कि एनईएमएल समय समय पर फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी के कर्मियों और किसानों की आधुनिक तकनीकों का उपयोग किस प्रकार से की जाए, इसका प्रशिक्षण देकर उनकी क्षमता बढ़ाए। नक्सलियों की साजिश नाकाम, आईईडी व हथियार बरामद। Jharkhand में नक्सलियों के खिलाफ लगातार अभियान चलाया जा रहा है। इसी क्रम में गुरुवार को लातेहार पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। बता दें, सीआरपीएफ की 214वीं बटालियन ने मनिका थाना क्षेत्र के कुमारडीह स्थित जंगल से नक्सलियों द्वारा छुपाए गए हथियार बरामद किए हैं। पुलिस ने हथियार, गोला बारूद व आईईडी बम बरामद किया है। नक्सली किसी बड़ी घटना को अंजाम देने की मंशा से इस जंगल में जुटे हुए थे। पुलिस ने उनकी मंशा को फिलहाल विफल कर दिया है। बता दें, सीआरपीएफ 214 बटालियन के द्वितीय कमान अधिकारी अभिनव कुमार ने बताया है कि मनिका थाना क्षेत्र के कुरुम खेता जंगल में नक्सली गतिविधि होने की सूचना मिली थी।
Jharkhand में ऑटो पलटने से बाबा बैद्यनाथ मंदिर पूजा करने जा रही ग्यारह महिला श्रद्धालु घायल। Jharkhand के देवघर जिले के रिखिया थाना क्षेत्र अंतर्गत देवघर dumka मुख्य पथ पर स्थित लीला मंदिर के समीप गुरुवार की सुबह श्रद्धालुओं से भरी ऑटो पलट गई। इस घटना में बिहार के बांका जिले के बौसी व मोहनपुर थाना क्षेत्र के रत्नसार गांव से देवघर बाबा मंदिर पूजा करने आ रही ग्यारह महिला श्रद्धालु गंभीर रूप से घायल हो गईं। सभी को इलाज के लिए सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया है। यहाँ ऑन ड्यूटी चिकित्सक की देखरेख में सभी का उपचार किया गया है। शुक्रवार को मिल सकता है Jharkhand को नया डीजीपी। शुक्रवार को Jharkhand के नए डीजीपी के नाम की घोषणा हो सकती है। डीजीपी नीरज सिन्हा शुक्रवार को रिटायर हो रहे हैं। बता दें, यूपीएससी पैनल Jharkhand सरकार को पहले ही तीन नामों की सूचना भेज चुका है। Jharkhand के डीजीपी नीरज सिन्हा शुक्रवार को सेवानिवृत्त हो जाएंगे। शुक्रवार उनका डीजीपी के तौर पर अंतिम कार्य दिवस होगा। शुक्रवार को ही Jharkhand के नए डीजीपी के नाम की घोषणा भी सरकार कर सकती है। बता दें, Jharkhand के डीजीपी के तौर पर नीरज सिन्हा ने 11 फरवरी 2021 को योगदान दिया था। उन्नीस सौ सतासी बैच के आईपीएस अधिकारी नीरज सिन्हा का कार्यकाल बेहतरीन रहा। खासकर नक्सल फ्रंट पर Jharkhand पुलिस को बुढ़ा पहाड़ जैसी बेहतरीन सफलता हासिल हुई। झामुमो सुप्रीमो शिबू सोरेन की तबीयत बिगड़ी। Jharkhand मुक्ति मोर्चा सुप्रीमो शिबू सोरेन की तबीयत अचानक गुरुवार को बिगड़ गई। उन्हें आनन फानन में Ranchi के मेदांता अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बता दें, शिबू सोरेन मेदांता अस्पताल के आईसीयू वार्ड में भर्ती हैं। उन्हें देखने cm Hemant सोरेन, झामुमो नेता सुप्रियो भट्टाचार्य व मुश्ताक आलम समेत अन्य पहुंचे। सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि चिंता की कोई बात नहीं है, छाती में इन्फेक्शन है, वे जल्द हमारे बीच होंगे। हालांकि इलाज कर रहे नेफ्रोलॉजिस्ट डॉक्टर अमित कुमार ने बताया कि शिबू सोरेन को किडनी व लंग्स में इन्फेक्शन है। नेफ्रोलॉजी विभाग में उन्हें भर्ती कराया गया है। मेदांता में सुरक्षा व्यवस्था बढ़ा दी गई है। सत्रह से 22 फरवरी तक Ranchi में भारत रंग महोत्सव। Jharkhand की राजधानी Ranchi में भारत रंग महोत्सव international theatre festival of India का आयोजन होने जा रहा है। 17 फरवरी से 22 फरवरी के बीच यह आयोजन मोराबादी स्थित Ranchi कॉलेज के आर्यभट्ट सभागार में होगा, जिसमें बिहार, पश्चिम बंगाल समेत कई राज्यों के रंगकर्मी नाटक का मंचन करेंगे। बता दें, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा की ओर से किया जा रहा यह राष्ट्रीय आयोजन है। देश के नौ राज्यों के दस शहरों में इसका आयोजन होगा। भारत के अंतर्राष्ट्रीय थिएटर महोत्सव के नाम से मशहूर भारत रंग महोत्सव की शुरुआत अगले सप्ताह 14 फरवरी से नई दिल्ली में हो रही है, लेकिन Jharkhand की राजधानी Ranchi में आयोजन के तरह 17 फरवरी शुक्रवार को पहले नाटक का मंचन किया जाएगा। रामगढ़ उपचुनाव, आजसू अध्यक्ष सुदेश महतो ने सरकार पर साधा निशाना। रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव को लेकर राजनीतिक सरगर्मी तेज हो गई है। गोला प्रखंड क्षेत्र के कमता स्थित सीपीसी इंटर कॉलेज में गुरुवार 9 फरवरी 2023 को आजसू चूल्हा प्रमुख सम्मेलन का आयोजन किया गया।
कार्यक्रम में मुख्य रूप से आजसू सुप्रीमो सह सिल्ली विधायक सुदेश महतो, गिरिडीह सांसद चंद्रप्रकाश चौधरी, गोमिया विधायक लंबोदर महतो, प्रदेश प्रवक्ता देवशरण भगत, पूर्व मंत्री रामचंद्र सहित आदि शामिल थे। इस मौके पर श्री महतो ने कहा है कि Jharkhand में यूपीए सरकार अपने चुनावी मुद्दे भूल गई है और लोगों पर सिर्फ शासन कर रही है। यहाँ के लोगों के राशन की चिंता सिर्फ आजसू पार्टी को है। हजारीबाग शहर में हाथी का आतंक, तीन को मार डाला। पहली बार हजारीबाग शहर में एक हाथी का आतंक देखने को मिल रहा है। हाथी ने बुधवार को तीन लोगों को कुचल कर मार डाला है। वहीं एक महिला व एक छात्रा को घायल कर दिया। मृतकों में शहर के खीरगांवा साव मोहल्ला के दामोदर साव, कुद भोला बाबा टोला के धनेश्वर साव, सिरसी की ट्विंकल शामिल हैं। गंभीर रूप से घायल छात्रा का इलाज आरोग्य अस्पताल और दूसरी का इलाज ओरमांझी के वेलफेयर अस्पताल में चल रहा है। बता दें, बेगूसराय की रहने वाली रिंकी हजारीबाग में रहकर पढ़ाई कर रही थी। हाथी देर शाम सिरसी गांव के पास देखा गया है। धनबाद एसीबी ने बीस हजार रिश्वत लेते खाद्य सुरक्षा पदाधिकारी समेत दो को किया गिरफ्तार। धनबाद एसीबी की टीम ने गुरुवार को बीस हजार घूस लेते खाद्य सुरक्षा पदाधिकारी व सेवानिवृत्त हेल्थ सुपरवाइजर को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया है। एसीबी के अधिकारी उनसे पूछताछ कर रहे हैं। लाइसेंस रिन्यूअल कराने के एवज में घूस मांगने की शिकायत पर एसीबी की टीम ने धनबाद के खाद्य सुरक्षा पदाधिकारी अभिषेक आनंद और सेवानिवृत्त हेल्थ सुपरवाइजर रामापति तिवारी को धर दबोचा है। धनबाद के हरिहरपुर के रुपेश गुप्ता ने भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो में रिश्वत मांगे जाने की शिकायत की थी। तेरह फरवरी को होगा ऑक्शन, Jharkhand की छह खिलाड़ियों पर लगेगी बोली। महिला प्रीमियर लीग के लिए तेरह फरवरी को महिला खिलाड़ियों की नीलामी होगी। इस नीलामी में पाँच फ्रेंचाइजी टीमें कुल नब्बे खिलाड़ियों के लिए बोली लगा सकती हैं, जिसके लिए चार सौ नौ क्रिकेटरों ने अपना रजिस्ट्रेशन कराया है। इनमें Jharkhand की छह महिला क्रिकेटरों के नाम भी शामिल हैं। बता दें, Jharkhand की धाकड़ ऑलराउंडर अनुजा पाटिला और अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी शुभ लक्ष्मी का नाम इस लिस्ट में 30 लाख बेस प्राइज वाले खिलाड़ियों के साथ शामिल हैं। लोकसभा में उठा पलामू संसदीय क्षेत्र में तेंदुआ और जंगली जीवों के हमले का मामला। लोकसभा में पलामू संसदीय क्षेत्र में तेंदुआ और अन्य जंगली जीव द्वारा हमले का मामला उठा है। पलामू से सांसद विष्णुदयाल राम ने लोकसभा में नियम तीन सौ सतहत्तर के तहत मामला उठाया है। लोकसभा में बोलते हुए सांसद विष्णुदयाल राम ने कहा है कि पलामू और गढ़वा में हाल के दिनों में जंगली जानवर का आतंक बढ़ गया है। गढ़वा के रंका, रमकंडा, चिनिया, बंडरिया, बड़गढ़ एवं पलामू जिला के सतबरवा में तेंदुआ का आतंक है। उन्होंने कहा है कि तेंदुआ का आतंक इस कदर है कि लोग अपना घर द्वार छोड़कर एक जगह एकत्रित होकर रात गुजारने को मजबूर हैं। तेंदुआ को पकड़ने के लिए वन विभाग द्वारा प्रयास किया जा रहा है और एक एक्सपर्ट को भी इस कार्य में लगाया गया था, लेकिन इसका कोई परिणाम नहीं निकल पाया है। धन्यवाद।